नमस्कार, स्वागत है आप सबका इस एजुकेशनल चैनल meenaxi jain पर। मैं स्वयं हूँ meenaxi jain और इस वीडियो का टॉपिक है नदियों के किनारे बसे भारत के प्रमुख शहर या important Indian cities on bank of rivers. हम एक एक शहर किस नदी के किनारे बसा है उस तरह न पढ़कर इस तरह पढ़ेंगे कि किस एक नदी के किनारे कौन से कौन से प्रमुख शहर हैं, ताकि याद रखना आसान भी हो और परमानेंटली भी हो। वीडियो में नदी किनारे प्रमुख शहरों के अलावा नदियों की थोड़ी सी जानकारी भी होगी और उन पर बनने वाले कुछ एक quiz भी शामिल होंगे। सबसे पहले गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख शहर। गंगा नदी भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई है 2525 किलोमीटर, यानी 2500 किलोमीटर से थोड़ी ज़्यादा। गंगा नदी भारत और बांग्लादेश दो देशों से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसका उद्गम या सोर्स भारत के उत्तराखंड राज्य में गंगोत्री के गोमुख से होता है, जहां इसे भागीरथी नाम से जाना जाता है। इसी भागीरथी नदी पर भारत का सबसे ऊंचा बांध है। तो क्वेश्चन ये है कि भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो टेहरी बांध या टेहरी डैम। और टेहरी बांध जो भारत का सबसे ऊंचा बांध है, किस नदी पर बनाया गया है? तो भागीरथी नदी पर। गंगोत्री के गोमुख से भागीरथी नदी आती है, तो एक दूसरी नदी बद्रीनाथ के पास सतोपंथ ग्लेशियर से आती है, जिसका नाम अलकनंदा नदी है, जो इस भागीरथी नदी से देवप्रयाग में मिलती है। याद रखिएगा, भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी कहाँ मिलती हैं? तो देवप्रयाग में। तो एक स्थान तो देवप्रयाग ही हो गया गंगा किनारे पर। इसके बाद ऋषिकेश, हरिद्वार, फिर उत्तर प्रदेश के कानपुर से होते हुए इलाहाबाद पहुंचती है, जहां इसका संगम यमुना नदी से होता है। यमुना नदी गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी या लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है। वैसे कानपुर से पहले गंगा नदी फर्रुखाबाद, कन्नौज और बिठूर होते हुए कानपुर पहुंचती है, पर मैं यहाँ प्रमुख शहर बता रही हूँ, इसीलिए मैंने कानपुर बताया, ताकि आपको ये प्रमुख शहर तो कम से कम याद ही रहे। अब तक मैंने बताए देवप्रयाग, ऋषिकेश, हरिद्वार, कानपुर, इलाहाबाद। इलाहाबाद का प्राचीन नाम है प्रयाग। इलाहाबाद के बाद गंगा नदी मिर्जापुर होते हुए वाराणसी पहुंचती है और वाराणसी से बिहार की राजधानी पटना।
पटना से मुंगेर और भागलपुर होते हुए झारखंड के साहिबगंज डिस्ट्रिक्ट में बहती है। वहाँ से वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में पहुँचती है। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी से एक धारा अलग निकलकर दक्षिण दिशा में बहती है, जिसे भागीरथी हुगली नदी के नाम से जाना जाता है। हुगली डिस्ट्रिक्ट से पहले इस नदी को भागीरथी नाम से जाना जाता है और उसके बाद हुगली नदी के नाम से। अच्छा, हुगली नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? तो कोलकाता शहर। कोलकाता शहर हुगली नदी के किनारे बसा है। अच्छा, जो गंगा नदी की प्रमुख शाखा बांग्लादेश में प्रवेश की, उसे किस नाम से जाना जाता है? यानी गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो पद्मा नदी। बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नाम से जाना जाता है। मैंने गंगा नदी मैप पर बताई है, वो भी state wise step by step. मुझे लगता है आपको इतना तो पता चल ही गया होगा कि गंगा नदी भारत के कितने राज्यों से होकर बहती है। जी हाँ, बिल्कुल, भारत के पांच राज्यों से होकर बहती है: उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। और अब यमुना नदी। यमुना नदी उत्तराखंड राज्य में ही यमुनोत्री से ओरिजिनेट होती है। इसके किनारे बसे प्रमुख शहरों में दिल्ली, मथुरा और आगरा। और अंत में यमुना नदी इलाहाबाद में गंगा नदी में मिल जाती है। पहले इलाहाबाद में तीन नदियों का संगम होता था, गंगा, यमुना और सरस्वती, इसीलिए इसे त्रिवेणी संगम भी कहा जाता था। त्रि यानी तीन और वेणी यानी नदी। अब सरस्वती नदी हालांकि लुप्त हो चुकी है। यमुना नदी भारत के चार राज्य और भारत की राजधानी दिल्ली से होकर बहती है। भारत के चार राज्यों में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, फिर दिल्ली और अंत में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद, कन्नौज, बिठूर, कानपुर, इलाहाबाद, मिर्जापुर, वाराणसी, ये सब गंगा नदी के किनारे बसे हैं। तो क्या आपको ये पता है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ किस नदी के किनारे बसी है? तो गोमती नदी के किनारे। गोमती नदी गंगा की बाईं सहायक नदी है, लेफ्ट ट्रिब्यूटरी। उत्तर प्रदेश के ही पीलीभीत से गोमती नदी ओरिजिनेट होती है और उत्तर प्रदेश में ही वाराणसी से 27 किलोमीटर आगे गंगा नदी में मिल जाती है। लखनऊ के अलावा गोमती नदी के किनारे सुल्तानपुर और जौनपुर भी बसे हैं। और अब ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम चीन के तिब्बत क्षेत्र में मानसरोवर के पास अंगसी ग्लेशियर से होता है, जहां इसे यारलुंग सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। कहीं पर आपको इसका सोर्स अंगसी ग्लेशियर की जगह पर चेमा युंगदुंग ग्लेशियर भी लिखा मिलेगा। इसका रीज़न है कि तीन प्रमुख धाराएं मिलकर ब्रह्मपुत्र नदी बनती है।
जो तीनों धाराएँ अंगसी ग्लेशियर, चेमायुंगदुंग ग्लेशियर और कुबी, इन तीनों से निकलकर बनती है। इसीलिए कहीं पर ब्रह्मपुत्र नदी का सोर्स अंगसी ग्लेशियर तो कहीं पर चेमायुंगदुंग ग्लेशियर लिखा मिलता है। ब्रह्मपुत्र नदी चीन, भारत और बांग्लादेश तीन देशों में बहती है। भारत में ब्रह्मपुत्र नदी अरुणाचल प्रदेश राज्य से प्रवेश करती है, जहां इसे दिहांग या सियांग नाम से भी जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी अरुणाचल प्रदेश और असम दो राज्यों में बहती है और असम से बांग्लादेश में प्रवेश करती है। भारत में ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे असम के तीन प्रमुख शहर बसे हैं, डिब्रूगढ़, तेजपुर और गुवाहाटी। असम में ब्रह्मपुत्र नदी एक द्वीप बनाती है जो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। उसका नाम क्या है? तो मजूली द्वीप। मजूली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है जो असम में है और कौन सी नदी बनाती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी। मैंने पहले बताया था कि गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा नदी नाम से जाना जाता है। तो ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो जमुना नदी। जमुना नदी बांग्लादेश में जाकर पद्मा नदी से मिल जाती है और पद्मा नदी में मिलने के बाद इसे पद्मा नाम से ही जाना जाता है। इसके बाद पद्मा नदी आगे जाकर मेघना नदी में मिल जाती है और विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा बनाती है। विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा कौन सा है? तो सुंदरवन डेल्टा, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलकर बनाती है। सुंदरवन डेल्टा का हिस्सा गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के अलावा मेघना, हुगली और कई छोटी नदियां हैं। और अब सतलुज नदी। सतलुज नदी भी मानसरोवर के पास राक्षस ताल लेक से ओरिजिन होती है। चीन के मानसरोवर के पास से भारत में बहने वाली चार नदियां निकलती है। याद रखिए, मानसरोवर के पास से, मानसरोवर से नहीं। एक तो ब्रह्मपुत्र, दूसरी इंडस रिवर या सिंधु नदी, तीसरी सतलुज नदी, चौथी घाघरा नदी। ये चारों नदियां मानसरोवर के पास ओरिजिन होती है, यानी भारत में बहने वाली ये चारों नदियां चीन से आ रही है। सतलुज नदी का पौराणिक नाम है सतद्रुम। ये नदी चीन, भारत और पाकिस्तान इन तीन देशों में बहती है। एक और नदी है जो चीन, भारत और पाकिस्तान इन तीन देशों से बहती है और वो है सिंधु नदी या इंडस रिवर।
सिंधु नदी या इंडस रिवर का ज़्यादातर भाग पाकिस्तान में है। ये पाकिस्तान की सबसे लंबी और राष्ट्रीय नदी है। भारत में सिर्फ जम्मू कश्मीर स्टेट से बहती है। सतलुज नदी भारत में हिमाचल प्रदेश राज्य में प्रवेश करती है और भारत के दो राज्य हिमाचल प्रदेश और पंजाब, इन दो राज्यों से बहती है। इसके किनारे बसे प्रमुख शहर हैं लुधियाना और फिरोजपुर। इस सतलज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध भी है हिमाचल प्रदेश में। इस भाखड़ा बांध के निर्माण के समय भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने बांध को टेम्पल ऑफ मॉडर्न इंडिया, आधुनिक भारत का मंदिर कहा था। ये सतलुज नदी पंजाब की उन पंचनद या पांच नदियों में से एक है जिस पर पंजाब का नाम पड़ा है। पंजाब नाम फारसी भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, पंज प्लस आब, पंज यानी पांच और आब यानी पानी, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच नदियों का क्षेत्र, लैंड ऑफ Five rivers. यह फारसी शब्द संस्कृत के पंचनद शब्द पर आधारित है। ये पांच नदियां हैं झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलुज। इन सब के प्राचीन नाम हैं झेलम का वितस्ता, चिनाब का चंद्रभागा, रावी का परुष्णी, व्यास का बिपाशा, सतलुज का सतद्रुम। भारत और पाकिस्तान के विभाजन के बाद अब भारत के पंजाब राज्य का हिस्सा ये तीन नदियां ही हैं, रावी, ब्यास और सतलज। इन पांचों नदियों को याद रखने की एक ट्रिक है जिस पर पंजाब का नाम पड़ा है। जसविंदर और चमेली रुको बस सुनो। इन सब के फर्स्ट लेटर जे, ज से झेलम, च, सी से चेनाब, रू, आर से रावी, ब, बी से ब्यास, स, स से सतलज। और ये पांचों नदियां सिंधु नदी या इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज है या सहायक नदियां हैं। इन पांचों सहायक नदियां और सिंधु नदी, इन छहों नदियों के जल बंटवारे पर एक संधि भी हुई है भारत और पाकिस्तान के बीच, जिसे सिंधु जल संधि या Indus water treaty के नाम से जाना जाता है। जानते हैं ये सिंधु जल संधि है क्या? इस संधि के अनुसार ये जो ऊपर ऊपर तीन नदियां हैं, सिंधु, झेलम और चेनाब, इसके 80% पानी का प्रयोग पाकिस्तान कर सकता है और बाकी 20% का भारत। और दूसरी तीन नदियां रावी, व्यास और सतलुज, इन नदियों का पानी 80% भारत प्रयोग कर सकता है और 20% पाकिस्तान। ये संधि हुई कब थी? तो 1960 में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति अयूब खान ने कराची में साइन की थी। सिंधु जल संधि में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने मध्यस्थता की थी? तो विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक ने। इनमें से जो झेलम नदी है, इसके किनारे जम्मू कश्मीर की समर कैपिटल यानी ग्रीष्म ऋतु की राजधानी श्रीनगर है। जम्मू कश्मीर राज्य की दो राजधानियाँ हैं, श्रीनगर और जम्मू। श्रीनगर समर कैपिटल और जम्मू विंटर। ये भी याद रखना आसान है, समर कैपिटल श्रीनगर, यानी दोनों एस से शुरू हो रहे हैं। और एक समर की याद हो गई तो दूसरी विंटर की ही होगी। अच्छा, क्या आपको ये पता है ये जम्मू किस नदी के किनारे बसा है? तो तवी नदी। जम्मू कश्मीर की विंटर कैपिटल जम्मू तवी नदी के किनारे बसा है। इस झेलम नदी के किनारे भारतीय इतिहास का एक प्रमुख युद्ध भी हुआ है, 326 ईसा पूर्व। वो किन के बीच लड़ा गया? तो यूनान के मैसेडोनिया के शासक सिकंदर और पुरुरवा के राजा राजा पोरस के बीच लड़ा गया। इस युद्ध को बैटल ऑफ झेलम या बैटल ऑफ हाइडेस्पिस भी कहते हैं, क्योंकि झेलम को हाइडेस्पिस नाम से भी जाना जाता था। और झेलम का एक और पौराणिक नाम है जो पहले मैंने इस वीडियो में बताया है, वो है वितस्ता। और अब महानदी, इसका उद्गम छत्तीसगढ़ में सिहावा पर्वत श्रेणी से होता है। ये छत्तीसगढ़ और उड़ीसा दो राज्यों में बहती है। इसके किनारे प्रमुख शहरों में संबलपुर और कटक। संबलपुर के समीप इस नदी पर हीराकुंड बांध है, जो भारत का सबसे लंबा बांध है। और अब मध्य भारत की एक प्रमुख नदी नर्मदा नदी। नर्मदा को रेवा नदी के नाम से भी जाना जाता है। पश्चिम की ओर बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी है नर्मदा नदी, यानी पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी, लॉन्गेस्ट वेस्ट फ्लोइंग रिवर। इस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के अमरकंटक में नर्मदा कुंड से होता है। अमरकंटक से एक और नदी का उद्गम होता है, वो है सोन नदी। पर नर्मदा नदी पश्चिम की तरफ बहती है, जबकि सोन नदी पूर्व दिशा में बहते हुए पटना में गंगा नदी में मिल जाती है, यानी सोन नदी राइट ट्रिब्यूटरी है गंगा नदी की। तो अमरकंटक से निकलने वाली नदी जो पूर्व दिशा में बहती है तो सोन, और पश्चिम दिशा में बहने वाली नर्मदा नदी। नर्मदा नदी के उत्तर में विंध्याचल पर्वत और दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत श्रेणियां हैं। ये नदी भारत के तीन राज्यों से होकर गुजरती है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, और अंत में खंबात की खाड़ी अरब सागर में मिल जाती है। इसे लाइफलाइन ऑफ मध्य प्रदेश भी कहा जाता है। इसके किनारे प्रमुख शहरों में जबलपुर, होशंगाबाद और भरूच। खंबात की खाड़ी में नर्मदा नदी के अलावा साबरमती, माही और ताप्ती सहित कई नदियों का विलय होता है। अच्छा, खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरने वाली इन चारों नदियों में से कौन सी नदी भारत में कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है?
तो माही नदी माही नदी राजस्थान में दो बार काटती है कर्क रेखा को। ये साबरमती नदी राजस्थान के उदयपुर ज़िले में अरावली रेंज से ओरिजिनेट होती है और राजस्थान और गुजरात दो राज्यों में बहते हुए खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। साबरमती नदी के किनारे बसे प्रमुख शहर हैं गांधीनगर और अहमदाबाद। और तापी या ताप्ती नदी नर्मदा और गोदावरी दो नदियों के बीच में बहती है। ये नदी भी नर्मदा नदी की तरह भारत के तीन राज्य, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में बहते हुए खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। इसके किनारे बसा प्रमुख शहर है सूरत और सूरत के अलावा मध्य प्रदेश का बुरहानपुर और महाराष्ट्र का भुसावल भी तापी नदी के किनारे स्थित है। और अब गोदावरी नदी, ये गंगा नदी के बाद भारत की सबसे लंबी नदी है। इसका उद्गम पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पर्वत से नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से होता है। ये नदी भारत में महाराष्ट्र, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और एक केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी के यनम ज़िले में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इसके किनारे बसे प्रमुख शहर हैं त्र्यंबकेश्वर, नासिक, पैठण और नांदेड़। नासिक में गोदावरी नदी के किनारे कुंभ मेला लगता है। कुंभ पर्व भारत में चार स्थानों में से एक स्थान पर हर तीसरे वर्ष आयोजित किया जाता है। ये चार जगह हैं हरिद्वार, गंगा नदी के किनारे, इलाहाबाद, गंगा और यमुना के किनारे, उज्जैन, क्षिप्रा नदी के किनारे, नासिक, गोदावरी नदी के किनारे। हर तीन वर्ष बाद कुंभ मेला लगता है, पर इन चारों जगह पर बारी बारी से इसका आयोजन होता है। इसीलिए एक ही सेम जगह पर कुंभ मेला फिर से 12 वर्ष बाद लगेगा। और अब कृष्णा नदी, ये महाराष्ट्र में महाबलेश्वर के पास से निकलती है। कृष्णा नदी महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश इन चार राज्यों में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इसके किनारे बसे प्रमुख शहरों में महाबलेश्वर और विजयवाड़ा। इस कृष्णा नदी की एक लेफ्ट ट्रिब्यूटरी है मूसी रिवर, मूसी नदी। उसके किनारे पर हैदराबाद शहर स्थित है, जो करंटली आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दो राज्यों की राजधानी है। और इस नदी की एक राइट ट्रिब्यूटरी है तुंगभद्रा नदी, उसके किनारे पर कुरनूल शहर स्थित है। और अब कावेरी नदी कावेरी नदी ताल कावेरी कोडगु डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक से ओरिजिन होती है। आपने कावेरी जल विवाद के बारे में तो सुना ही होगा।
इस पर एक क्वेश्चन बनता है कि कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच में है? तो कर्नाटक और तमिलनाडु। कावेरी इन्हीं दो राज्यों में बहती है और इन्हीं दो राज्यों में कावेरी water dispute है। इसके किनारे बसे प्रमुख शहर हैं कर्नाटक का मैसूर और श्रीरंगपट्टनम और तमिलनाडु का तिरुचिरापल्ली और तंजावुर। कुछ और शहर जो नदियों के किनारे बसे हैं, राजस्थान का कोटा शहर चंबल नदी के किनारे, गोवा का पणजी सिटी मंडोवी नदी के किनारे, ये पणजी गोवा की राजधानी भी है। बिहार का गया फाल्गु नदी के किनारे, इस फाल्गु नदी को निरंजना नदी नाम से भी जाना जाता है। तमिलनाडु का मदुरई सिटी वेगई नदी के किनारे, वेस्ट बंगाल का जलपाईगुड़ी तीस्ता नदी के किनारे और झारखंड का जमशेदपुर स्वर्णरेखा नदी के किनारे। आशा करती हूँ वीडियो आपने ध्यान से देखा होगा और ध्यान से देखा तो ये बताइए कमेंट में कि पंजाब राज्य की नामोत्पत्ति किस भाषा से हुई है, यानी पंजाब शब्द किस भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। ये वीडियो भी मैंने आपके कमेंट सजेशन पर ही बनाया है। इसी तरह आपका कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करने के साथ आपके जितने भी सोशल ग्रुप्स हैं उनमें प्लीज़ शेयर भी करिएगा। इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट अवश्य करें। Thank you so much.